तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि किसी भी वीडियो को आप Community Post Me Kaise Share कर सकते हैं। देखिए, जैसे कि हम यूट्यूब खोलते हैं और ये हमारा यूट्यूब ओपन हो रहा है और हमको अगर यूट्यूब में कोई भी वीडियो को अपने कम्युनिटी पोस्ट में शेयर करना है तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा, तो यहाँ पे उसके लिए हम यहाँ पे वीडियो के ऊपर हम क्लिक कर देंगे। जैसे कि आपको वीडियो के ऊपर क्लिक कर देना है। तो देखिए, ये हमने वीडियो ओपन कर दिया। अभी मुझे इस वीडियो को कम्युनिटी पोस्ट में अगर शेयर करना है, यानी कि इस वीडियो को मुझे शेयर करना है अपने कम्युनिटी टैब में, तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा, यहाँ पे शेयर वाले ऑप्शन है, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। और जैसे आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमको कई सारा ऑप्शन दिखाई दे रहा है। एक तो है कॉपी लिंक और नीचे है क्रिएट पोस्ट। तो अगर आपके यूट्यूब चैनल पे क्रिएट पोस्ट का ऑप्शन नहीं आ रहा है, यानी कि कोई भी वीडियो को अगर आप शेयर कर रहे हैं तो ऐसा क्रिएट पोस्ट का ऑप्शन नहीं आ रहा है, तो उसके लिए आपको अपने यूट्यूब चैनल को पहले मोबाइल नंबर से वेरीफाई करना होगा। उसके बाद इस प्रकार का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। तो यहाँ पे क्रिएट ए पोस्ट है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। और जैसे आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख लीजिए, ये वीडियो हमारा यहाँ पे आ चुका है। अगर मुझे इस वीडियो को कम्युनिटी टैब में शेयर करना है तो मुझे यहाँ पे कुछ लिखने का ऑप्शन दिखा रहा है। यहाँ पे आप चाहे तो इसमें कुछ भी लिख सकते हैं, कुछ भी भर सकते हैं, या फिर इसी वीडियो का लिंक कॉपी करके इसमें आप डाल सकते हैं। यहाँ पे अगर आप डाल देंगे ना लिंक कॉपी करके तो भी हो जाएगा, या फिर यहाँ पे आप एट the rate लगा के, यहाँ पे एट the rate हम लगा देते हैं। और कोई भी चैनल को आप मेंशन भी कर सकते हैं, जैसे कि हम डी एच लिखते हैं तो इनका ही आ गया। जैसे हम डी एच लिखा तो ध्रुव राठी का ये यूट्यूब चैनल आ गया। मतलब आप कोई भी चैनल को मेंशन कर सकते हैं यहाँ पे। तो अगर मुझे इस चैनल को मेंशन करना है तो उसके लिए मुझे यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करना है। तो जैसे हम उसके ऊपर क्लिक कर दिए तो यहाँ पे देख लीजिए, ये इसका चैनल जो है यहाँ पे मेंशन हो गया। तो आप यहाँ से चैनल को मेंशन भी कर सकते हैं। और यहाँ पे पोस्ट पे क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे ये पोस्ट भी हो जाएगा। तो इस पर हम जैसे क्लिक कर देंगे तो ये पोस्ट हो जाएगा। तो आप Kisi Bhi YouTube Video का अपने कम्युनिटी पोस्ट में अगर आप शेयर करना चाहते हैं तो इसी प्रकार से कर सकते हैं। यहाँ पे हम पोस्ट पे क्लिक कर देते हैं और जैसे हम पोस्ट में क्लिक कर दिए तो यहाँ पे ये हमारा कम्युनिटी पोस्ट में शेयर हो गया। अभी हम देख लेते हैं तो इस प्रकार से जो है ये हमारा कम्युनिटी पोस्ट में शेयर हो गया। तो मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, मुझे इसमें रखना नहीं है। यहाँ पर डिलीट वाले ऑप्शन पे हम क्लिक कर देते हैं। मतलब कि यहाँ पे कोने में थ्री डॉट ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है, थ्री डॉट पे क्लिक करना है और यहाँ पर डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं और यहाँ पर डिलीट हम कर देते हैं। तो मैं आपको दिखाने के लिए किसी एक वीडियो को हम कम्युनिटी पोस्ट में यहाँ पे मतलब कम्युनिटी में हम शेयर किए थे। तो आप Kisi Bhi YouTube Video का आ, वीडियो जो है अपने कम्युनिटी पोस्ट में इस प्रकार से शेयर कर सकते हैं। सो I hope कि यह वीडियो आपको सब कुछ अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसी तरह का वीडियो आपको आगे इस चैनल पे देखने को मिलेगा। तो गाइस बस मिलते हैं आपसे किसी अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय।